दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं non contact type tester के बारे में। tester तो आपने बहुत सारे देखे होंगे जिससे हम पावर सप्लाई को चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक अलग तरह का tester बताने वाला हूँ। हो सकता है कि आपने ये tester पहले भी देखा हो, लेकिन इसके उपयोग बहुत सारे हैं, वो मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो नॉन कॉन्टैक्ट tester है इसे हमने Flipkart से मंगाया है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से जाकर आप इसे परचेज भी कर सकते हैं। इसकी प्राइस टू फिफ्टी रुपीज़ है। मात्र टू फिफ्टी रुपीज़ के अंदर आपको नॉन कॉन्टैक्ट tester मिल जाता है, जिससे आप कहीं पर भी बिजली की चेकिंग कर सकते हैं। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या मटेरियल्स आया है। इसके अंदर आप देख सकते हैं एक मार्कर पेन की तरह दिखने वाला tester हमें मिलता है, जिससे हम बिजली की चेकिंग कर सकते हैं, वोल्टेज को चेक कर सकते हैं। उसके साथ ही इसके अंदर दो सेल हमें दिखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सेल भी इसके साथ आए हैं। इस सेल को हमें इस नॉन कॉन्टैक्ट tester के अंदर लगाना होगा, उसके बाद ही हम बिजली की चेकिंग कर पाएंगे। यहाँ पर हमने इसको बाहर निकाल लिया है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर बहुत सारी कंडीशंस लिखी हुई है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसे हमें 1000 वोल्ट से ऊपर यूज नहीं करना है। जैसा कि हमारे जो डोमेस्टिक है, हमारे घरों के अंदर जो पावर सप्लाई होती है वह 230 वोल्ट से 250 वोल्ट तक होती है। तो 230 से 250 वोल्ट तक हम इसे यूज कर सकते हैं। उसके साथ ही यदि हम थ्री फेज की बात करें तो उसके अंदर पावर सप्लाई 440 वोल्ट तक होती है। तो 440 वोल्ट से लेकर 450 या 500 वोल्ट तक भी हम इसे यूज कर सकते हैं। उसके साथ ही यह हज़ार वोल्ट तक काम करता है, लेकिन हज़ार वोल्ट तक हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब यहाँ पर इसके अंदर सेल डालना है। सेल डालने के लिए इस कागज़ के पीछे की साइड लिखा हुआ है कि किस तरीके से सेल को इसके अंदर डालना है। सेल डालने के लिए हम इसको पुश करेंगे और उसके बाद इसके अंदर सेल डाल देंगे। इसके अंदर दो ट्रिपल ए साइज़ के सेल लगते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इसको पुश करेंगे और इसके अंदर सेल डाल लेंगे। इसके अंदर जो सेल लगे हैं उसकी लाइफ छः घंटे तक होती है। मान लीजिए कि यदि हम इसको कंटिन्यू यूज करते हैं तो छः घंटे तक यह कंटिन्यू काम कर सकता है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसे हम कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं, कौन कौन से फॉल्ट का इसके द्वारा पता कर सकते हैं। इसके द्वारा हम प्लग के अंदर जो पावर सप्लाई है उसको चेक करेंगे। पावर सप्लाई को चेक करने के लिए हम सबसे पहले स्विच को ऑफ रखेंगे। स्विच को ऑफ रखने के बाद हम प्लग के अंदर इस वोल्टेज tester को लगाएं। आप देख सकते हैं प्लग के ऊपर इस तरीके से हमें वोल्टेज tester को लगाना है। यदि इसके अंदर पावर सप्लाई होगी तो हमारा जो tester है वह बीप की आवाज़ देगा, उसके साथ ही इसके अंदर रेड लाइट जलने लगेगी। अब हमने स्विच को ऑन कर लिया है। स्विच को ऑन करके भी हम देख लेते हैं कि हमारे प्लग के अंदर सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। आप देख सकते हैं जैसे ही हमने स्विच को ऑन किया है तो प्लग के इस तरफ रेड लाइट जलने लगी है, उसके साथ ही बीप की आवाज़ भी आने लगी है। इसका मतलब है कि हमारा प्लग सही है, हमारे प्लग के अंदर पावर सप्लाई आ रही है। इसके द्वारा हम ये भी पता कर सकते हैं कि हमारे प्लग के अंदर फेज किधर है और न्यूट्रल किधर है। आप देख सकते हैं जिस तरफ फेज है उस तरफ रेड लाइट जलने लगती है और जिस तरफ न्यूट्रल है उस तरफ कोई भी लाइट नहीं जलेगी। आप देख सकते हैं इस तरफ रेड लाइट जल रही है, मतलब इस तरफ इस प्लग के अंदर फेज है और इस तरफ न्यूट्रल है। इसके बाद हम ये भी पता कर सकते हैं कि हमारी जो केबल है उसके अंदर पावर सप्लाई जा रही है कि नहीं जा रही है। यदि हमारा प्लग ख़राब हो जाए या फिर केबल कट जाए तो केबल के अंदर पावर सप्लाई नहीं जाएगी, उसको भी हम इस tester के द्वारा चेक कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने प्लग को लगा लिया है। प्लग को लगाने के बाद हमने पावर सप्लाई को ऑन कर लिया है। आप देख सकते हैं इस तरफ का जो वायर है उसके अंदर मीटर लगा लिया है हमने, मीटर के अंदर रेड लाइट जलने लगी है। इसका मतलब है कि हमारे इस तार के अंदर फेज जा रहा है और इस तरफ कोई भी लाइट नहीं जल रही है, मतलब इसके अंदर न्यूट्रल जा रहा है।
इसके द्वारा हम ये भी पता लगा सकते हैं कि हमारी केबल कहीं से ब्रेक तो नहीं हो गई है। काफ़ी बार क्या होता है कि हमारी केबल कट जाती है और हमें पता नहीं चलता है कि केबल कहाँ से कटी है, तो उसका भी पता हम इसके द्वारा लगा सकते हैं। अभी सबसे पहले इस केबल के अंदर हम पावर सप्लाई को चेक कर लेते हैं। अभी आप देख सकते हैं इस केबल के अंदर हमें पावर सप्लाई दिखा रहा है। अब हम इस केबल को यहाँ से कट कर लेंगे और कट करने के बाद देखेंगे कि कहाँ तक पावर सप्लाई दिखाता है। आप देख सकते हैं हमने इस केबल को कट कर दिया है। कट करने के बाद हमने टेप भी लगा दी है। काफ़ी बार क्या होता है कि हमारी केबल कट जाती है और हमें पता नहीं चलता है कि कहाँ से कटी है, तो इसके द्वारा हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि हमारी केबल कहाँ से कटी हुई है। अब आप देख सकते हैं इस मीटर के अंदर यहाँ तक पावर सप्लाई दिखा रहा है, इसके आगे पावर सप्लाई नहीं दिखा रहा है। इसका मतलब है कि इसके आगे से हमारी केबल कटी हुई है। तो इसके द्वारा हम आसानी से पता कर सकते हैं कि हमारी केबल कहाँ से ब्रेक हो गई है। ये जो वोल्टेज tester है यह non contact type का tester है। इसके अंदर हमें किसी भी मशीन को टच करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमने जो कन्वेंशनल टाइप के tester देखे होंगे उसके अंदर क्या होता है कि उसके एक पार्ट को हमें मशीन में लगाना होता है या फिर प्लग में लगाना होता है और दूसरे भाग पर हमें हाथ लगाना होता है। काफ़ी बार क्या होता है कि जो उस tester के अंदर अंदर वाला पार्ट होता है वो शॉर्ट हो जाता है, जिससे हमें एक झटका भी लग सकता है। लेकिन ये जो tester है यह non contact type का tester है, इसे कोई भी यूज़ कर सकता है, चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, चाहे टेक्निकल आदमी हो चाहे नॉन टेक्निकल आदमी हो, इसे कोई भी चला सकता है, कोई भी यूज़ कर सकता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस tester के अंदर एक बटन दिया हुआ है। इस बटन को यदि हम प्रेस करेंगे तो इसके अंदर लाइट भी जलती है। यदि हमें रात में काम करना है, घर की लाइट चली गई है, कहीं पर पावर सप्लाई फेल हो गई है, तब भी हम इस लाइट के द्वारा काम कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि पावर सप्लाई कहाँ से फेल हुई है, उसको जल्दी से जल्दी हम सही कर सकते हैं। यह जो non contact type का tester है यह प्लांट के अंदर भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। हमारे प्लांट के अंदर जो लाइटिंग सर्किट होता है, कभी-कभी क्या होता है वो ब्रेक हो जाता है, तो लाइटिंग सर्किट के अंदर यह बहुत ही काम की चीज़ है। लाइटिंग कहाँ तक जा रही है, मतलब बिजली कहाँ तक जा रही है, इसका पता हम इस tester के द्वारा आसानी से कर सकते हैं। उसके साथ ही पुल कॉर्ड को चेक करना या फिर हमें मोटर के अंदर सिंगल फेजिंग का पता करना, वो सारी चीज़ें हम इसके द्वारा आसानी से कर सकते हैं। उसके साथ ही हमारे घर के अंदर जो मशीन होती है, कभी-कभी क्या होता है कि उसके अंदर से लीकेज करंट फ्लो होने लगता है, तो लीकेज करंट को भी हम इससे आसानी से पता कर सकते हैं। हमारे घर के अंदर जो प्रेस होती है, गीजर होते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि उनके अंदर से लीकेज करंट फ्लो होने लगता है, जिससे किसी को भी झटका लग जाता है। तो उस झटके से बचने के लिए हम इस tester का यूज भी कर सकते हैं। इस tester से हमें पता चल जाएगा कि हमारी जो प्रेस है या फिर हमारा जो गीजर है उसके अंदर करंट फ्लो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और यदि फ्लो हो रहा है तो उसको हम जल्दी से रेक्टिफाई करके दुर्घटना से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि ये tester आपके घर के अंदर क्यों होना चाहिए, आपके घर के अंदर किन किन चीज़ों को इस tester के द्वारा चेक किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और यदि आप इसे खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दिया है, वहाँ से जाकर आप इसे आसानी से परचेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.